जिसे देखने के लिए दुनिया भर के वेज्ञानिक रहते हैं परिशान उत्राखंड में दिखा वो दुलर्ब जीफ वह यह जीवों से प्यार करने वाले लोगों के लिए एक अच्छी खबर है उत्राखंड के चमोली जीले में स्थित नंदा देवी बायो स्फियर रिजर्व में हिम तैंदुए देखे गए हैं वो भी एक दो नहीं बलकि पूरे बारा स्नोले पड़ इन में से दो या तीन हिम तैंदुए फूलों की घाटी राष्ट्री उध्यान क्षेत्र में हैं वन विभाग के कर्मचारियों को घाटी के गेट के पास बर्फ के उपर दो हिम तैंदुओं के पैरों के निशान मिले हैं जिले में समुद्रतल से 11,480 फीट की उंचाई पर 630.3 वर किमी क्षेत्र पल में 12 हिम तैंदुओं की मौझूदगी होना हिमाली जैव विविद्ता के लिए अच्छा संकेत है बता दें कि चार साल पहले भी फूलों की घाटी में हिम तैंदुओं की मौझूदगी देखी गई थी तब वह क्यामरे में केद हुए थे अब घाटी के गेट के पास दो हिम तैंदुओं के फुट्प्रिंट मिले हैं आपको बता दें कि ये बड़ा दुरलब बात है क्योंकि दुनिया भर में हिम तैंदुओं की एक जलक पाने के लिए लोग महीनों महीनों इंतजार करते हैं इसके बावजूद सफलता हाथ नहीं लगती वन कर्मियों ने हिम तैंदुओं की दाहार भी सुनी वन कर्मियों का कहना है कि गश्ट के दौरान उन्होंने हिम तैंदुओं को न सिर्फ दूर से देखा बलकि उनकी दाहार भी सुनी इसके बाद ही नंदा देवी बायो स्फियर रिजर्व प्रशासन ने यह जानकारी सार्वजनिक की है इधर फूलों की घाटी रेंज के वन क्षित्रा देकारी ब्रिज मोहन भारती का कहना है जल्द घाटी में लगे ट्राप क्यामरों में हिम तैंदुओं की मौजूदगी देखी जाएगी अभी बर्फ अधिक होने के कारण ट्राप क्यामरों से चिप नहीं निकाली जा सकी है पहले भी देखी गई है हिम तैंदुओं की मौजूदगी फूलों की घाटी में चार बर्श पूर्व भी हिम तैंदुओं की मौजूदगी देखी गई थी तब वैट ट्राप क्यामरे में केद हुए थे अब एक बार फिर घाटी के गेट के पास दो हिम तैंदूओं के फुट मार्ट मिले है आसपास मिले मलमूतर से भी इस बात की पुष्टी हुई है हिम तैंदूओं की संख्याद दो है नंदा देवी बायो स्फियर रिजर्व के उपवन संग्रक्षा किशन चंद्र का कहना है कि अभी तक उपलब जानकारी के अनुसार पार क्षेतर में बारा हिम तैंदूओं मौजूद है इनमे से दो फूलों की घाटी, चार मलारी, दो गोर्सों, दो अलकननदवन प्रभाग और दो फूलों की घाटी के बाहरी क्षेतर में है हिम तेंदुए के बारे में कुछ खास बातें हिम तेंदुआ मद यहिश्या के परवट श्रिंख लाउ में रहने वाला जानबर है जो IUCN के रेड लिस्ट में शामिल संग कटग्रफ और संग्रक्षित प्राणी है यह पाकिस्तान का राष्ट्रे धरोहर पशू है हिम तेंदुआ मद यहिश्या के बरफीले इलाकों में समुद्र तल से 3350 से 6700 मीटर की उचाई पर पाया जाता है यह हैं बिग कैट प्रजाती जिसमें बाग, सिंग, जगवर एवन तेंदुआ आते हैं के अन्य जीवों से आकार में कुछ छोटा होता है और सिर से पूछ के आधार तक इसकी लंबाई 45 से 130 सेंटिमीटर तक होती है मादा हिम तेंदुआ के लंबाई नर्ख के मुकाबले कुछ कम होती है सामायत है इसका वज़न 27 से 55 किलोग्राम के बीच होता है इनका रंग हलका भूरा होता है और वातावरण के अनसार इसके शरीर पर सलेटी वकाले धबे होते हैं हिम तेंदुए वर्तमान में अफगानिस्तान, भूटान, चीन, भारत, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, नेपाल, पाकिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान, उजबेकिस्तान में एशिया तक ही सीमित है और संभवतह भी म्यामार है